केंद्र की NDA सरकार को अखिलेश यादव ने साल 2024 के चुनाव में उखाड फेकने के लिए नया प्लैन मनाया था इस प्लैन को PDA नाम दिया गया इसका मतलब है पिछडा दलित और अल्प संख्या कलायन्स अब BSP सुप्रीमों मायावती ने अखिलेश यादव के इस प्लैन की हवा निकाल दी है BSP सुप्रीमों की माने तो अखिलेश यादव का प्लैन फेल हो जाएगा क्योंकि जो प्लैन निकार अखिलेश चल रहे हैं उसमें जोल है मायावती ने ट्वीट कर इस प्लैन की पोल खोल दी मायावती ने ट्वीट किया यूपी में पिछले कई दिनों से जारी भीशनगर्मी की आफत में रांजधानी लखनव सहीत पूरे प्रदेश में बिजली की जबरदस्त कमी ने लोगों का जीवन तरस्त कर रखा है जिससे बलिया और अन्य जिलों से मौत की खबरे आ रही हैं वह अती दुखद हैं सरकार विजली विवस्था तुरंट सुधारे और अस्पतालों आदी में विजली कटोती ना करें इसके साथ ही मायवती ने जो दूसरा ट्वीट किया है उसने सभी का ध्यान अपनी तरफ कीश लिया सपा द्वारे NDA के जवाब में PDA यानि पिछडे दलित और अल्पसंख्यक का राग इन वर्गों के अतिकटिन समय में भी केवल तुकबंदी की सिवाय और कुछ नहीं है इनके PDA का वास्तव में अर्थ, परिवार, तल और अलायंस है जिस स्वार्थ में यह पार्टी सीमित है इसलिए इन वर्गों के लोग जरूर सावधान रहे हैं मायवती के इस ट्वीट के पीछे उनकी नहराजगी को माना जा रहा है दरसल पिछडा और दलिद वोट वर्ग मायवती का कोर वोटर माना जाता है महीं सपा प्रमुक का मानना है कि अल्प संक्यक समाज उनके साथ है ही ऐसे में इस फॉर्मुले के साथ वो पिछडा और दलिद को अपने साथ लियाएंगे और बीजेपी को हराने के लिए अखिलेश ने भले ही ये प्लैन बनाने की कोशिश की हो लेकिन मायवती अपने कोर वोटर को खिसकने नहीं देना चाहती अखिलेश की नजर इसी वोट बैंक पर है हलाकि वो इसमें कितना काम्याब होंगे ये तो वक्त ही बताएगा आपको बता दे कि साल 2019 के चुनाव में सपा और बीएसपी साथ में लड़े थे लेकिन बीएसपी अपना वोट ट्रांसफर नहीं करवा पाई थी लेकिन बीएसपी के खाते में दस लोग सबा सीटे जरूर आई अब सबा प्रमुक के पीडिये वाले एलान ने दोनों नेताओं के बीच एक बार फिर से खाई बढ़ा दी है मायवती से पहले इसी मामले में बीजे पी नेता और यूपी के मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौरे ने भी हमला किया था केपी मौरे ने कहा था कि पीडिये का मतलब पी से परिवार बाद, डी से दंगा और ए से अपराधियों का संग है इसलिए उनका पीडिये वह नहीं जो अखिलेश यादव बता रहे हैं पिछडे वर्प ने उनको नकार दिया है, दलित उनको देख नहीं सकता क्योंकि सत्ता में रहते हुए उन्होंने काफी दमन किया है अखिलेश यादव ने इससे पहले ये भी कहा था कि उनका नारा असी हराओ भाजपा हाटाओ है इसलिए 2024 में PDA यानि पिछडे दलित और अल्प संख्यकों की एकता NDA BJP गडवन्दन पर भारी पड़े वहीं विपक्षी एकता पर अखिलेश ने कहा कि विपक्षी एकता का फॉर्मूला यही हो सकता है कि जो दल जिस प्रदेश में मजबूत हो उसको आगे करके ही बाकी दल चुनाव लड़े चुनाव और एकता के लिए बड़े दिल की जरूरत होती है जो दल BJP को हराना चाहते हैं वे सपा का साथ देने में बड़ा दिल दिखाएं सपा का लक्ष बीजेपी को प्रदेश की सभी 80 सीटों पर हराने का है जनता बदलाव चाहती है टाइम सनाव नव भारत डिजिटल ओरिजिनल की रिपोर्ट